जय हिंद, स्वागत करता हूँ आप सभी के हमारे अपने यूट्यूब चैनल Soldiers Armytayari पर। तो चलिए शाम के तीन बज चुके हैं और आ चुका हूँ आपके बीच हमारी आज की नर्सिंग असिस्टेंट की स्पेशल क्लास को लेकर। आज जो हम सब देखिए नर्सिंग असिस्टेंट का Practice Set नंबर सेवन करेंगे। प्लेलिस्ट बना दी गई, आप सारे के सारे प्रैक्टिस सेट्स को पुराने अटेंड कर सकते हो। टारगेट आपके ज़्यादा नहीं, थर्टी एट प्लस ही रहेगी। और भाग वन में जीके, भाग टू में फिजिक्स, भाग तीन में बायोलॉजी, भाग चार में केमिस्ट्री और नेक्स्ट जो आपके पार्ट फाइव आएगी उसमें देखो आपके मैथ्स के क्वेश्चन रखे जाएंगे। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। क्लास शुरू करने से पहले अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। क्लास को सेशन को लाइक करना ना भूलें। तो चलिए आज की क्लास को शुरू कर लेते हैं। देखिए आपका दो क्लास शुरू किया गया था, जो कि आपका पहला क्लास था टेक्निकल का और दूसरा क्लास था नर्सिंग असिस्टेंट का। ये आपके ऑन डिमांड को देखते हुए, ये आपके ऑन डिमांड पर स्पेशल क्लास शुरू की गई थी, जो कि करीब करीब आपकी एक वीक आई, सात से आठ दिन आपकी ये क्लास आई। इसके बाद मैंने देखो अब ये क्लास को जो है बंद कर दिया जा रहा है, क्योंकि टाइम नहीं होने की वजह से और आपके डिमांड को देखते हुए मैं ये क्लास लेकर आते हैं, तो वैसे भी ये क्लास करवाने वाले नहीं थे। तो आप सबकी डिमांड को देखते हुए क्लास लाई गई। तो अब जो है आपकी जो टेन थर्टी में क्लास आती थी देखो टेक्निकल की, और जो थ्री पी एम में आपकी क्लास अभी आ रही है नर्सिंग असिस्टेंट, ये दोनों बंद हो जाएंगे आज से, आज फ्राइडे से। कल से आपको क्लासेस देखने को नहीं मिलेंगी। कल से जो आपकी पुरानी जो Routine रहती थी कि सात बजे मैथ की क्लास ये आपकी मंडे से कंटिन्यू होगी। उसके बाद एक बजे जो है इंपॉर्टेंट जीके जीएस की क्लास, ये जो है आपकी देखो ये आपकी कंटिन्यू चलती रहेगी। और जो शाम सात बजे आपकी प्रैक्टिस सेट की क्लास आती थी वो भी आपकी चलती रहेगी। ये तीन क्लासेस कंटिन्यू चलेंगी, लेकिन बाकी जो दो क्लासेस चल के गई हैं उनको बंद किया जा रहा है। अब देखिए जिस बुक से आपकी क्लास हो रही है, यदि उस बुक का पीडीएफ आप सबको बाई करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, उस पर आप सब मैसेज कर देना। मैसेज करने के बाद मैं आपको ये बुक को बाई करने का ऑप्शन बता दूंगा। बुक आपको क्वेश्चन विद सॉल्यूशन दिया जा रहा है, ठीक है। और जो बुक का प्राइस है रिटेल मार्केट में या फिर आपके ऑनलाइन जो प्राइस है उससे फोर्टी परसेंट रेट रखी गई है, आधे से भी कम चालीस प्रतिशत रेट में जो आपको बुक का पीडीएफ अवेलेबल करवा दिया जा रहा है। और देखिए book mostly and highly recommended है, बहुत ही अच्छी बुक है। यदि आप सबको बाई करना हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर, उस पर सबको मैसेज कर सकते हो। मैसेज करने के बाद मैं जो हूँ आपको बुक को बाई करने का ऑप्शन बता दूंगा। तो चलिए आज की क्लास को शुरू करते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन से शुरू करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन देखो यहाँ पे आपका क्या दिया हुआ है कि राजीव गांधी की बम धमाके में मृत्यु कहाँ हुई थी? कोच्चि में, विजयवाड़ा में, श्रीपेरुम्बदूर में या फिर ऑप्शन नंबर डी कोलकाता में। तो देखिए राजीव गांधी की जो बम धमाके में मृत्यु है ना, याद रखिएगा ये आपकी श्री पेरम्बदूर में हुई थी, ठीक है। कहाँ पे हुई थी? तो श्री पेरम्बदूर में जो है आपकी देखो राजीव गांधी की मृत्यु हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया हुआ है यहाँ पे देखो कि असहयोग विद्रोह कब हुआ? अठारह सौ सत्तावन में, उन्नीस सौ बीस में, उन्नीस सौ बयालीस में या फिर ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ छह में। जो असहयोग विद्रोह है, जो असहयोग आंदोलन है वो कब शुरू हुआ था ये आपको बताना है। तो सबको पढ़ा रखा है। देखो जो असहयोग आंदोलन है, जो असहयोग विद्रोह है वो आपकी उन्नीस सौ बीस में जो है शुरू हुई थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि अंडमान निकोबार की राजधानी है पोर्ट ब्लेयर, सिलवासा, पुडुचेरी या फिर ऑप्शन नंबर डी दमन। तो लगभग सभी को इसका आंसर पता है। अंडमान निकोबार की जो राजधानी है वो क्या है, तो वो देखो आपकी यहाँ पे क्या होगी, तो पोर्ट ब्लेयर। जिनकी भी पोर्ट ब्लेयर है वो बिल्कुल सही बता रहे हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि टेलीफोन का आविष्कार किसने किया? जेम्स वॉट ने, ग्राहम बेल ने, जी मार्कोनी ने या फिर option number D C V Raman ने। जो टेलीफोन है उसका आविष्कार किसके द्वारा किया गया था ये जो है आपको यहाँ पे बताएं। तो लगभग सबको पता है किसने किया था, तो ग्राहम बेल के द्वारा जो है देखो टेलीफोन का आविष्कार किया गया था। बहुत अच्छे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले पहले व्यक्ति थे, पढ़ाया हुआ है, कृष्णा सोबती थी, गोविंद शंकर कुरूप थे, कैलाश सत्यार्थी थे या फिर आशा पूर्णा देवी थी। कौन थे ज्ञानपीठ पुरस्कार पाने वाले प्रथम व्यक्ति? तो यह कौन थे? तो वो थे देखो आपके गोविंद शंकर कुरूप। सबको याद रखिएगा क्या होगा इसका आंसर, तो इसका आंसर हो जाएगा गोविंद शंकर कुरूप। सबको पढ़ा रखा है, सबको ध्यान में रखना, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि असम में स्थित पुल का नाम क्या है? महाराणा प्रताप, महात्मा गांधी सेतु, भूपेन हजारी हजारिका या फिर ऑप्शन नंबर डी देखो हावड़ा ब्रिज दिया हुआ है। असम में कौन सी फेमस पुल स्थित है ये जो है आपको यहाँ बतानी है। असम में जो है कौन सी ब्रिज स्थित है? तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा ना क्या होगा, तो याद रखना असम में जो फेमस ब्रिज है वो है देखो आपकी भूपेन हजारिका। भूपेन हजारिका जो है ये देखो आपकी असम में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो कि है देखो यहाँ पे कि भारत का सबसे बड़ा सड़क पुल है, नेहरू पुल है, इंदिरा गांधी पुल है, भूपेन हजारिका है या फिर देखो आपकी यहाँ पे कोलकाता पुल है। कौन सी जो है देखो भारत की सबसे बड़ी पुल है ये जो है आपको यहाँ बताने की कोशिश करें, याद रखिएगा सड़क पुल, ठीक है। भारत का सबसे बड़ा सड़क पुल जो है कौन सा है? तो सबको ध्यान में रखना देखो कि भारत का जो सबसे बड़ा सड़क पुल है ना वो कौन सा है, तो वो देखो आपकी भूपेन हजारिका है, ठीक है। कौन सी है? तो वो देखो आपकी भूपेन हजारिका है, सबको याद रखिएगा। राइट आंसर क्या होगा? तो राइट आंसर आपका ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है यहाँ पे देखो आपका कि साइमन कमीशन का संबंध है आर्थिक पद्धति में सुधार, संवैधानिक तथा राजनीतिक पद्धति में सुधार, सती प्रथा या फिर ऑप्शन नंबर डी उस चीज। जो साइमन कमीशन जो भारत आया था उसका क्या था संबंध, ये जो है आपको यहाँ पे बतानी है। तो याद रखिएगा कि जो संवैधानिक कमीशन, जो साइमन कमीशन था उसका जो संबंध था वो देखो संवैधानिक तथा राजनीतिक पद्धति में सुधार से था, ठीक है। जो भी इनको प्रॉब्लम आ रही थी इंडिया में उसको लेकर था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखो यहाँ पे कि उच्चतम न्यायालय के न्यायाधीश को सेवानिवृत्ति की उम्र होती है पचपन वर्ष, अंठावन वर्ष, बासठ वर्ष या फिर पैंसठ। उच्चतम न्यायालय मतलब कि सुप्रीम कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं, जो न्यायाधीश होते हैं, उनकी सेवानिवृत्ति की उम्र क्या होती है? तो सबको याद रखिएगा देखिए कि सुप्रीम कोर्ट के मुख्य न्यायाधीश, सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं, जो उच्चतम न्यायालय होते हैं, उनकी जो आयु है वो पैंसठ वर्ष होती है सेवानिवृत्ति की, ठीक है। राइट आंसर क्या होगा? तो ऑप्शन नंबर डी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि मनिका बत्रा किस खेल से संबंधित है? जो मनिका बत्रा है वो किस खेल से संबंधित है? आपकी टेनिस से, बैडमिंटन से, हॉकी से या फिर option number D table tennis से। तो सबको ध्यान में रखना देखो कि जो मनिका बत्रा है ना वो आपकी देखो टेबल टेनिस से संबंधित है। ऑल ऑफ you सबको ध्यान में रखिएगा कि जो मनिका बत्रा है वो किस खेल से संबंधित है, तो ये आपकी टेनिस से संबंधित है, टेबल टेनिस से, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि दिया हुआ है यहाँ पे देखो। अब आपके यहाँ से जीव विज्ञान स्टार्ट हो गया, ठीक है। अब जो है यहाँ से देखो आपके बायोलॉजी के क्वेश्चन स्टार्ट हो जाएंगे। तो चलिए क्वेश्चन नंबर वन है देखो आपका यहाँ पे कि एक स्वस्थ व्यक्ति का तापमान अंठानवे दशमलव चार फ़ारेनहाइट, मतलब कि एक स्वस्थ व्यक्ति की जो टेम्परेचर है वो ninety eight point point four Fahrenheit है, तो इसका मान सेल्सियस पैमाने में क्या होगा? देखिए किसी भी स्वस्थ व्यक्ति की यदि तापमान ninety eight point four Fahrenheit है तो यदि उसको निकालोगे आप सब देखो एक तरीके से बोला जाए सेंटीमीटर सेल्सियस में, तो इसका राइट आंसर क्या आएगा? तो होगा देखो आपका option number B thirty six point eight degree Celsius. Right answer क्या होगी? तो इलेवन की बी होगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है यहाँ पे देखो आपका कि एक स्वस्थ मानव मनुष्य में रक्तचाप कितना होता है? Eighty by eighty by one ten ten millimetre या फिर देखो one hundred twenty by eighty eighty millimetre या फिर देखो ninety by one hundred twenty millimetre या फिर वन हंड्रेड बाई में वन ट्वेंटी मिलीमीटर। क्या होगा आंसर? एक सामान्य एक, एक सामान्य स्वस्थ मनुष्य में जो है रक्तचाप कितना होता है? तो सबको ध्यान में रखिएगा देखिए कि एक सामान्य स्वस्थ मनुष्य में जो है ना जो आपका रक्तचाप होता है वो देखो वन ट्वेंटी बाई में 80 मिलीमीटर के रूप में होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि हार्मोन्स का उपयोग के लिए किया जाता है, मोटाबोलिक कार्य के लिए, या फिर देखो यहाँ पे रोगों से बचाव के लिए, ऊर्जा के उत्पादन के लिए, या फिर पाचन व पाचन व यहाँ पे दिया हुआ है देखो आपका क्या दिया हुआ है, इसको अच्छे से देखते हैं, पाचन व पुनः उत्पादन के लिए किस लिए जो है देखो आपका हार्मोन्स का उपयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा हार्मोन्स का जो उपयोग है ना वो देखो आपका क्या होता है, तो मेटाबेली मेटाबॉलिक कार्य के लिए किया जाता है, ठीक है। जो हार्मोन्स का जो उपयोग है वो किस रूप में, तो वो आपका मोटाबोलिक कार्य के रूप में किया जाता है, सबको ध्यान में रखना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि थर्टीन का हो गया आंसर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि डीएनए कहाँ पाया जाता है आपका, आरएनए में, न्यूक्लियस में, प्लाज्मा में या फिर न्यूक्लिक एसिड में, किसमें जो है देखो आपका डीएनए पाया जाता है, ये जो है यहाँ पे आप सबको बतानी है। तो चलिए सबको बताने की कोशिश कीजिएगा। तो देखिए जो आपका डीएनए है ना वो कहाँ पाया जाता है, तो याद रखिएगा जो आपका डीएनए है ये देखो पाया जाता है न्यूक्लियस में, ठीक है। सभी को ध्यान में रखना है जो डीएनए है ये कहाँ पाया जाता है, तो ये आपका न्यूक्लियस में पाया जाता है। राइट आंसर क्या होगा, तो ऑप्शन नंबर बी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि मानव शरीर का सबसे कठोर हिस्सा क्या होता है, डेंटाइन होता है, इनेमिल होता है, कैरोटीन होता है, या फिर ऑप्शन नंबर डी हड्डी होता है। लगभग सभी को इसका आंसर पता है। देखो दांत की ऊपरी परत इसको बोलते हैं, या फिर एक तरीके से मानव शरीर में जो सबसे कठोर हिस्सा है वो क्या है, तो वो आपका इनेमिल होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग रिकेटस है, बेरी बेरी है, स्कर्वी है, या फिर ऑप्शन नंबर डी दिया हुआ है देखो यहाँ पे आपका नियोलिन है। विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है, तो लगभग सभी को आंसर पता है क्या होगा, तो बिल्कुल से आंसर सब बता रहे हो क्या होगा, स्कर्वी, ठीक है। विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग कौन सा है, तो ये आपका स्कर्वी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि यहाँ पे है देखो आपका कि मानव रक्त में कितने प्रतिशत होता है, मानव रक्त में जो प्लाज्मा है कितने प्रतिशत होता है, पैंसठ प्रतिशत, चालीस प्रतिशत, पचहत्तर प्रतिशत या फिर पचपन परसेंट। तो याद रखिएगा कि मानव रक्त में जो प्लाज्मा है ये कितना परसेंट होता है, तो ये आपका देखो फिफ्टी फाइव परसेंट के रूप में होता है, पचपन प्रतिशत जो है मानव रक्त में प्लाज्मा होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि ईस्ट का मुख्य स्रोत है vitamin C, vitamin A, riboflavin, यहाँ पे देखो दिया हुआ है यहाँ पे आपका विटामिन डी, कौन सा जो है देखो आपका ईस्ट का मुख्य स्रोत है, ये जो है आपको यहाँ बताएं। तो सबको ध्यान में रखिएगा देखिए कि ईस्ट का जो मुख्य स्रोत है ना ये क्या होता है, तो ये देखो आपका राइबोफ्लेविन होता है, ठीक है। सबको ध्यान में रखना ईस्ट का जो मुख्य स्रोत है वो क्या है, तो वो देखो आपका राइबोफ्लेविन है, ठीक है। सबका क्लियर है यहाँ पे क्या हो गई, तो राइबोफ्लेविन हो गई। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि रक्त परिसंचरण की खोज की किसने, गालेन ने, हार्वे ने, वेंडर वॉल्स ने, या फिर देखो फोक्सन ने, किसके द्वारा जो है देखो आपका रक्त परिसरण का परिसंचरण का खोज किया गया था, ये जो है आपको यहाँ बताना है। तो सबको ध्यान में रखिएगा देखिए रक्त परिसंचरण की जो खोज है वो हार्वे के द्वारा की गई थी। राइट आंसर क्या होगी, तो इसकी जो राइट आंसर वो आपकी ऑप्शन नंबर बी हो जाएगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो आपका कि आहार श्रृंखला की शुरुआत के लिए निम्न में से क्या अनिवार्य है, जीवाणु, फंजाई, हरे पौधे या फिर ऑप्शन नंबर डी जंतु। जो आहार श्रृंखला है उसकी शुरुआत के लिए निम्न में से क्या अनिवार्य है एकदम, ये जो है आपको यहाँ बताएं। तो याद रखिएगा कि आहार श्रृंखला की शुरुआत के लिए जो यहाँ पे एकदम अनिवार्य है, जो आपके अनिवार्य रूप से होते हैं वो कौन है, तो वो आपके हरे पौधे हैं, सबके ध्यान में रखिएगा, ठीक है। आपके ट्वेंटी की राइट आंसर क्या होगी, तो ये देखो आपके ऑप्शन नंबर सी हो जाएगी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि कोशिका भित्ति किसमें पाया जाता है, जंतु कोशिका में, वनस्पति कोशिका में, जंतु में वनस्पति कोशिका में, या फिर ऑप्शन नंबर डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो याद रखिएगा जो आपकी कोशिका भित्ति है ना वो आपकी देखो पाई जाती है वनस्पति कोशिका में। याद रखिएगा जो आपकी कोशिका भित्ति है ये किसमें पाई जाती है, तो ये देखो आपकी पाई जाती है वनस्पति कोशिका में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे कि निम्न में से किसमें कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक पाया जाता है, चावल में, गेहूं में, मांस में, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। निम्न में से किसमें जो है देखो आपका कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक पाया जाता है, ये जो आपको बतानी है, चावल में, गेहूं में, मांस में, ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा देखिए कि निम्न में से किसमें कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक पाया जाता है, तो वो है देखो आपका ऑप्शन नंबर ए चावल, ठीक है। चावल में जो है देखो आपका सबसे अधिक कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि है देखो यहाँ पे कि मानव शरीर का साधारण तापमान होता है 97.5 डिग्री सेल्सियस, 37 डिग्री सेल्सियस, 100 डिग्री सेल्सियस, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा देखिए सेल्सियस में जो है ये कितना होता है, तो ये आपका 37 डिग्री सेल्सियस होता है। सेल्सियस में जो है मानव शरीर का सामान्य तापमान कितना होता है, तो ये आपका 37 डिग्री सेल्सियस होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे कि विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग, जो विटामिन सी है उसकी कमी से होने वाला रोग कौन सा है, रिकेटस है, बेरी बेरी है, स्कर्वी है, या फिर ऑप्शन नंबर डी नियोलिन है। तो विटामिन सी की कमी से होने वाला रोग अभी अभी आपने किया था, क्या होगा, तो ये देखो आपका स्कर्वी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका, तो ये देखो दिया हुआ है आगे कि शरीर में सबसे मजबूत पेशी कौन सी है, जबड़ा है, जांघ है, छाती है या कान है। शरीर में जो सबसे मजबूत पेशी है वो कौन सी है, तो सभी को पता है आंसर क्या होगी, तो आंसर देखो आपकी हो जाएगी ए जबड़ा, ठीक है। शरीर में सबसे मजबूत पेशी कौन सी है, तो वो आपकी जबड़ा होती है। राइट आंसर क्या होगा इसका, तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि दिया हुआ है यहाँ पे देखो आपका, अब यहाँ सबका केमिस्ट्री स्टार्ट होगा। एल्डिहाइड का प्रत्यात्मक समूह है C H O, C double O H, C O, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। एल्डिहाइड को प्रक्रियात्मक सूची कौन सी, एल्डिहाइड के बारे में कौन सी सूची है यहाँ पे एल्डिहाइड के, ये जो है आपको यहाँ पे बतानी है, ठीक है। तो चलिए सबको बताइएगा कि एल्डिहाइड की सूची जो है इनमें से कौन सी है, ये जो आपको यहाँ बताएं। तो याद रखिएगा एल्डिहाइड का प्रत्यात्मक समूह की जो सूची है यहाँ पे वो कौन सी है, तो वो देखो आपकी ए होती है, ठीक है। सी एच ओ ये जो है एल्डिहाइड समूह का है, एल्डिहाइड को दर्शाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि सी एल टू के साथ अभी सी एल टू को किसके साथ अभिक्रिया कराने से जो है देखो आपका यहाँ पे ब्लीचिंग पाउडर प्राप्त होता है, C A O H two C A O या फिर C A O C L two या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो देखो ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र क्या होता है, तो ब्लीचिंग पाउडर का सूत्र होता है देखो आपका C A O C L two, ये तो सबको ही जानता है। तो क्या होगा देखो वो सी ए ओ होगा, ठीक है। जब आप सी ए ओ की अभिक्रिया करवाएगा सी एल टू के साथ तब जो है देखो आपका C A O C L two प्राप्त होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि देखो यहाँ पे आपका दिया हुआ है कि निम्न में से कौन सी प्राकृतिक गैस है, A P H three, H two S, N H three या फिर सी ओ टू। इनमें से कौन सी जो है देखो आपकी प्राकृतिक गैस है, तो याद रखिएगा सी ओ टू जो है ना ये आपका प्राकृतिक गैस है, इसका निर्माण कहीं लैब इस समय नहीं किया जाता, ये जो है आपका देखो एक प्राकृतिक गैस होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेंगे, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि एल पी जी मिश्रण है, जो एल पी जी है वो किसकी मिश्रण है, प्रोपेन की, मीथेन की, ईथेन की या ब्यूटेन की। जो एल पी जी है वो इनमें से किसकी मिश्रण है, ये जो है आप सबको यहाँ बताना है, सबको बताने की कोशिश कीजिएगा।
तो याद रखिए जो एलपीजी है ना वो आपका देखो ब्यूटेन का मिश्रण है, ठीक है। एलपीजी किसका मिश्रण है, तो ये जो आपका देखो ब्यूटेन का मिश्रण होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेंगे, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि इसे हंसाने वाली गैस के रूप में भी जाना जाता है। इनमें से किसे जो है देखो हंसाने वाले गैस के रूप में जाना जाता है, ये जो है आपको यहाँ पे बताएं। तो चलिए सबको बताइएगा कि इनमें से किसे जो है देखो आपका हंसाने वाली गैस के रूप में जानते हैं। चलो सबको बताओ आपके आंसर क्या होंगे। तो बिल्कुल से जिनका भी आंसर देखो यहाँ पे नाइट्रस ऑक्साइड आ रहा है वो बिल्कुल सही बता रहे हो। नाइट्रस ऑक्साइड को जो है देखो आपका लाफिंग गैस, हंसाने वाले गैस के रूप में भी जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि निम्न में से कौन सबसे अधिक अभिक्रियाशील है, चांदी, लोहा, सोडियम या फिर एल्यूमिनियम। इनमें से कौन सी धातु जो वो सबसे अधिक अभिक्रियाशील होगी, ये जो है आपको यहाँ पे बताएं। तो याद रखिएगा यहाँ पे जो सोडियम है ना ये आपकी देखो सबसे अधिक अभिक्रियाशील धातु है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जो कि है देखो आपका कि निम्न में से कौन सा उच्च द्रवणांक है। निम्न में से किसका जो उच्च द्रवणांक होता है, बोरॉन का, थालियम का, या फिर देखो एल्यूमिनियम का, या फिर देखो चांदी का। निम्न तत्वों में से किसका जो उच्च द्रवणांक होता है, तो याद रखिएगा यहाँ पे जो उच्च द्रवणांक है वो किसका होगा, तो वो बोरॉन का होता है, ठीक है। बोरॉन का जो है आपका देखो सबसे उच्च द्रवणांक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि निम्न में से निम्न में से यौगिक द्विध्रुवीय गति दर्शाते हैं। कौन सी गति जो है द्विध्रुवीय गति दर्शाती है, कौन से यौगिक जो है द्विध्रुवीय गति दर्शाते हैं, N H three, C L, C, C L four, C O two या फिर ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा देखिए इसका जो राइट आंसर है ना थर्टी थ्री का कोई भी नहीं है, ठीक है, कोई भी ऐसा नहीं है जो कि आपका देखो द्विध्रुवीय गति यहाँ पे दर्शाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो आपका कि फॉस्फोरस की अधिकतम संयोजकता है छः पाँच आठ सात। जो फॉस्फोरस होता है उसका अधिकतम संयोजकता कितना होता है, ये जो है आप सबको यहाँ बतानी है। तो चलिए सबको बताइएगा कि फॉस्फोरस की जो अधिकतम संयोजकता है वो कितनी होती है। तो याद रखिएगा जो फॉस्फोरस है ना उसकी जो अधिकतम संयोजकता होती है वो कितनी होती है, तो वो आपकी पाँच होती है, ठीक है। फॉस्फोरस की अधिकतम संयोजकता कितनी है, तो ये आपकी पाँच है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे कि हरा विट्रोल का सूत्र है, जो हरा विट्रोल होता है उसका सूत्र क्या है, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। तो देखो जिनको भी बुक बाई करना हो, बुक मैं आपको ये पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल करवा दूंगा, ठीक है। बुक को पीडीएफ में बाई करने के लिए नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, उसे सबको मैसेज कर देना। मैसेज करने के बाद जो है मैं आपको बुक को बाई करने का प्रोसेस बता दूंगा। ऑनलाइन जो रेट है या फिर जो मार्केट में आपकी रेट है उससे बहुत कम रेट रही, फोर्टी परसेंट रेट रही, आधे से भी कम रेट रखी गई पीडीएफ फॉर्मेट में बुक के लिए। तो सब कोई बाई कर सकते हो। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर है, वहाँ से आप सब मैसेज कर सकते हैं। क्योंकि देखिए आज जो है ये क्लास आपकी एंड हो जाएगी, ठीक है। आज जो आपकी ये क्लास यहीं पे एंड हो जाएगी, जो आपकी नर्सिंग एंड टेक्निकल की क्लास चल रही है, अब जो है आपकी क्लास यहीं पे देखो एंड हो जाएगी आज टेक्निकल नर्सिंग असिस्टेंट की। तो इसके लिए आपको देखो बुक को जरूर बाई करना चाहिए, सभी को का टेस्ट जरूर लगाना चाहिए। तो क्या होगा देखो, तो यहाँ पे जो आपका हरा विट्रोल का जो सूत्र है ना वो आपका F E two S O four seven H two O होता है, ठीक है। थर्टी फाइव का राइट आंसर क्या है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि निम्न में से कौन सी ऊर्जा का स्रोत है, C H three O H, C H three C double O H, या फिर देखो सी फोर ओ टेन, या फिर देखो ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा देखिए इनमें से कौन सी जो आपकी ऊर्जा के स्रोत है, तो ये देखो आपका सी फोर एच टेन, ये जो आपका ऊर्जा का सूत्र होता है, ठीक है। सी फोर एच टेन ये जो आपका ऊर्जा का स्रोत है, ब्यूटेन के रूप में जाना जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि गोबर गैस निम्न में से कौन, निम्न निम्न गोबर गैस कौन सी उपस्थित रहती है? गोबर गैस में कौन सी गैस, जो गोबर जो गैस होता है, जो गोबर गैस होता है उसमें निम्न में से कौन सी गैस उपस्थित रहती है? हाइड्रोजन, एथेन, प्रोपेन या मीथेन। देखिए इसका राइट आंसर क्या होगा, तो सबको याद रखना कि गोबर गैस में जो, जो देखो आपका मीथेन गैस उपस्थित रहती है, ठीक है। गोबर गैस में कौन सी गैस होती है, तो ये मीथेन गैस उपस्थित होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है ये है देखो आपकी कि सभी एसिडों में मिला हुआ सामूहिक तत्व कौन सा है? हाइड्रोजन है, चीनी है, कार्बन है या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो सबको ध्यान में रखिएगा देखिए कि सभी एसिडों में जो मिला हुआ समाही सामूहिक तत्व होता है वो कौन सा है, तो वो सबको को ध्यान में रखना है। वो देखो आपका राइट आंसर क्या होगा, सबको बताने की कोशिश करना है। देखो राइट आंसर जब वो आपका हाइड्रोजन हो जाएगा, ठीक है। सभी एसिडों में मिला हुआ जो सामूहिक तत्व है वो कौन सा होता है, तो वो आपका हाइड्रोजन होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि हाइड्रेटेड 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 अल्यूमिना का का अनहाइड्रस अल्मोनिया में बदलने की प्रक्रिया को कहते हैं। जो हाइड्रेटेड अल्यूमिना होता है उसका देखो अनहाइड्रस अल्यूमिना में बदलने की प्रक्रिया को क्या कहते हैं, इस स्मेल्टिंग कहते हैं, रोस्टिंग कहते हैं, कैल्सिनेशंस कहते हैं, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो देखो इसको जो है ना आपका यहाँ पे जाना जाता है देखो कैल्सिनेशंस के रूप में, ठीक है। क्या जानते हैं, तो कैल्सिनेशंस के रूप में जो है इसको जानते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और यहाँ पे जो आपकी केमिस्ट्री की लास्ट क्वेश्चन होगी ये दिया हुआ है यहाँ पे देखो कि कोवालेंट बंधन कैसे होते हैं, जो कोवालेंट बॉन्ड होते हैं वो कैसे होते हैं, इलेक्ट्रॉनों की आपसी साझा, इलेक्ट्रॉनों की तरफ एक तरफ साझा, इलेक्ट्रॉनों की न तो साझेदारी, या फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जो आपका कोवेलेंट बॉन्ड होता है ना, कोवेलेंट बंधन जो होता है उसमें देखो इलेक्ट्रॉनों की आपसी साझा जो है दर्शाई जाती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। अब जो है यहाँ से देखो आपके मैथ्स के क्वेश्चन होंगे, भाग डी में देखो आपका गणित है। चलिए तो गणित मैथ्स के क्वेश्चन जब हम लोग देख लेते हैं तो क्या दिया हुआ है देखो यहाँ पे आपका कि एक समांतर श्रेणी एपी के चालीसवें पद पदों का योग जिसका पहला पद दो और सार्वंतर चार है, क्या होगा ये जो है आपको यहाँ बताना है। तो याद रखिए एस एन पूछा है, ठीक है, आखिरी पद पूछा है, चालीसवां पद पूछा है, चालीस पदों का योग पूछा है, ठीक है। तो चलिए इसको निकाल लेते हैं सबसे पहले। तो क्या होता है देखो यहाँ पे आपका, तो सबसे पहले ये देखो पहला पद दिया है, मतलब कि ए दे दिया, ए कितना है तो ए देखो आपका टू है, ठीक है। सार्वंतर कितना है देखो सार्वंतर जो आपकी चार है, ठीक है। तो ए इक्वल टू कितनी आ गई, ए इक्वल टू टू आ गई, और सार्वंतर को देखो डिकोड करते हैं आर से या फिर डी से भी, तो डी कितनी हो गई, तो डी देखो आपकी यहाँ पे हो गई चार, ठीक है, डी चार हो गई, ए कितनी हो गई तो टू हो गई। अब क्या होता है देखो आपको एस एन बोला है ना, एस एन निकालने बोला, एस एन इक्वल टू योग को सम ऑफ नंबर्स होता है, ठीक है, योग ही बोला है आपको, श्रेणी के पदों का योग देखो S N equal to formula देखो आपका क्या होता है, फॉर्मूला होता है देखो आपका यहाँ पे एन बाई टू इंटू में होता है देखो आपका टू ए प्लस में एन माइनस वन और इंटू में होता है डी, ये फॉर्मूला होता है। तो एन बाई टू तो एस एन, एस क्या निकालना आपको देखो एन चालीसवां पद निकालना, तो एन की जगह चालीस आ गया, मतलब कि चालीस बटा दो टू ए मतलब कि टू इंटू टू प्लस में क्या हो गया देखो आपका यहाँ पे तो फोर्टी माइनस वन और इंटू में डी कितना है तो डी देखो आपका फोर है, यहाँ तक क्लियर है। अब देखो ये कितना होगा तो ये आपका देखो यहाँ पे ट्वेंटी आ गया, ठीक है, टू इंटू टू करोगे तो आपका फोर आ गया, फोर्टी माइनस वन की जगह तो आपका थर्टी नाइन आया, ठीक है, और थर्टी नाइन इंटू में फोर। चलो यहाँ पे बनाने की कोशिश करो, आपके आंसर्स क्या आने हैं सभी को जो है यहाँ पे बतानी है। तो देखो अब क्या हो गया देखो यहाँ पे आपका तो ट्वेंटी हो गया, इंटू में आपका क्या ब्रैकेट में क्या हो गया four, thirty nine into four करोगे तो कितना आएगा, तो लगभग सबको पता है थर्टी नाइन इंटू फोर करिएगा तो आपकी जो राइट आंसर होगी वो क्या होगी, तो यहाँ पे देखो नौ चौका छत्तीस हो गया, बचा तीन। अब उसके बाद कितना होता है आपका देखो तो तीन तो चौथे बारह और तीन कितना होना है, तो ये देखो आपका होना है बारह और तीन पंद्रह, ठीक है, इतना आ गया। अब क्या होगा, यहाँ पे ब्रैकेट बंद हो गया, उसके बाद देखो आपकी यहाँ पे होगी ट्वेंटी इंटू में क्या होगी, तो ये देखो आपकी हो गई वन हंड्रेड सिक्सटी। जब आप टोटल को मल्टीप्लाई करिएगा तो आपका आंसर कितना आएगा, तो आपका आंसर आएगा देखो थर्टी टू हंड्रेड बत्तीस सौ जो है इसका राइट आंसर होगा, ठीक है। Option number C is the right answer. All of you जिनका भी सी है वो बिल्कुल सही बता रहे हो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि श्रेणी चार दो एक का कौन सा पद एक बटा अट्ठाईस होगा, ये जो है आपको यहाँ बतानी है। फोर्टी टू का राइट आंसर क्या होगा, तो देखिए क्या बोला, चार दो एक का कौन सा पद जो है आपका एक सौ एक बटा अट्ठाईस होगा, तो वो देखो आपका दसवां पद होगा। जब ये पीछे आते जाएगा, जिस प्रकार देखो दो कम हो रहा है, यहाँ पे दो कम हो रहा है, तो जैसे ही आगे बढ़ोगे तो आपकी वन बाई ट्वेंटी एट जो है दसवां पद हो जाएगा, ठीक है। फोर्टी टू का राइट आंसर होगा सी। इस अब देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, जो कि है देखो यहाँ पे आपका दिया हुआ क्या है, ये है देखो कि किसी त्रिकोण की जो भुजा है वो तीन सेंटीमीटर, चार सेंटीमीटर तथा पाँच सेंटीमीटर हो तो क्षेत्रफल क्या होगा, ये जो है आप सबको यहाँ पे बतानी है। चलिए तो सबको बताने की कोशिश करना आपका आंसर क्या आएगा, ठीक है। ये जो है आप सबको यहाँ बतानी, क्या क्या दिया हुआ है देखो तीन चार और पाँच दिया हुआ है, यही दिया है ना। तो देखो क्या बोला है आपको, देखो यहाँ पे तो देखो ये जो है ना आपकी पाइथागोरस प्रमेय बनेगी, ठीक है। पाइथागोरस की ट्रिपलेट संख्याएं हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखो पाइथागोरस की ट्रिपलेट संख्याएं कौन सी होगी, मानो ये आपकी पाइथागोरस की ट्रिपलेट संख्या है, ये आपका पाँच हो गया, ठीक है, ये आपका कितना हो गया चार हो गया, और ये कितना है तो ये देखो आपका यहाँ पे तीन हो गया, ठीक है। इस प्रकार से ये दिया हुआ है। अब जब देखो ये हो गया तो एक तरीके से क्या होता है, ये समकोण त्रिभुज भी होता है, आप सबको जानते हो समकोण त्रिभुज एक तरह से। तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालो, आपको पता चलेगा। देखो समकोण त्रिभुज, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल निकाल दो, तो समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल निकालो, देखो फॉर्मूला होता है वन बाई टू इंटू में आपका फॉर्मूला होता है देखो बी इंटू पी होता है, ठीक है, मतलब कि आधार गुना लंब होता है। तो वन बाई टू हो गया, इंटू में आपकी आधार कितनी थी, तो आधार थी तीन और लंब कितना था तो वो था चार, ठीक है। आधार गुना ऊंचाई कितना था, थ्री इंटू फोर था। अब क्या आ गया देखो यहाँ पे टू टर्म में कट गया, तो जब थ्री इंटू टू करोगे तो आपकी कितनी आएगी, तो आपकी आंसर आएगी देखो six six centimetre square is the right answer. Option number कौन सा होगा, तो डी जो है देखो आपका यहाँ पे सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि बिंदुओं वन और माइनस वन और फिर नेक्स्ट तीन और पाँच से लेकर कौन सा समीकरण होगा। तो देखिए क्या दिया हुआ है यहाँ पे कि वन वन और नेक्स्ट है आपका थ्री और फाइव। तो याद रखिएगा जब आप वन वन थ्री और फाइव लेकर निकालोगे ना कौन सी आएगी, तो ये देखो आपकी जो option number C minus three x plus में वाई और प्लस में फोर हो जाएगा, ठीक है। ये जो आपका बन के आएगा राइट आंसर होगा, तो फोर्टी फोर का जो राइट आंसर वो ऑप्शन सी हो जाएगा। चलिए अब मैथ का लास्ट क्वेश्चन देखेंगे, जो कि है यहाँ पे देखो आपका कि three tan square tan square thirty degree, फिर फिर प्लस में देखो आपका यहाँ पे सेक का पावर फोर दिया हुआ है फोर्टी फाइव डिग्री। नेक्स्ट आपका क्या दिया हुआ है टेन का पावर स्क्वायर दिया हुआ है, टेन स्क्वायर थीटा है वो एक तरीके से, तो वो कितना है सिक्सटी डिग्री। तो देखो इसको बनाने का बेसिक सा तरीका क्या था, वैल्यू पुट कर दो, ठीक है, वैल्यू पुट कर दो। तो थ्री हो गया इंटू में देखो टेन थर्टी डिग्री का वैल्यू कितना होता है, टेन थर्टी डिग्री का जो वैल्यू है वो देखो आपका वन बाई रूट थ्री होता है। अब यहाँ टेन का स्क्वायर बोला तो स्क्वायर हो गया ना। नेक्स्ट क्या हो गया देखो आपका प्लस सेक का पावर फोर, सेक का पैंतालीस डिग्री निकालो तो सेक का जो पैंतालीस डिग्री है वो देखो आपका रूट टू होता है, ठीक है।
अब इसका देखो यहाँ पे सेक का पावर फोर है तो ये पावर में फोर हो गया। नेक्स्ट क्या है, तो देखो आगे माइनस है, टेन सिक्सटी डिग्री का वैल्यू कितना होता है, तो टेन सिक्सटी डिग्री का देखो वैल्यू हो जाता है यहाँ पे आप सब जानते हैं रूट थ्री होता है। अब ये स्क्वायर है तो यहाँ पे क्या चढ़ जाएगा, स्क्वायर चढ़ जाएगा। तो अब देखो क्या हो गया यहाँ पे, तो वन हो गया ऊपर में, वन का स्क्वायर और रूट थ्री का स्क्वायर, तो वन का स्क्वायर देखो वन ही आना है और रूट थ्री का स्क्वायर निकलेगा तो रूट थ्री गुना रूट थ्री होगा तो थ्री हो जाएगा, और इधर पहले से तीन था तो थ्री इंटू में हो गया प्लस में वन बाई थ्री प्लस में रूट टू का पावर फोर करना है। देखो रूट टू का पावर जब फोर करोगे तो क्या हो गया, देखो यहाँ पे रूट टू इंटू में रूट टू इंटू में रूट टू और इंटू में रूट टू, जब रूट रूट मल्टीप्लाई होते हैं तो एक दो आता है, ठीक है, और यहाँ पे भी एक दो, तो टू इंटू टू कितना हो गया, तो आपका फोर हो गया, ठीक है। नेक्स्ट में क्या हो गया, तो रूट थ्री का स्क्वायर, तो रूट थ्री का स्क्वायर करोगे तो root three into root three हो गया, तो रूट टूट जाता है मल्टीप्लीकेशन में और ये आपका थ्री हो जाएगा, ठीक है, ये आपका तीन हो गया। नेक्स्ट क्या देखो, तो ये आपका तीन से तीन कट जाना है, क्या हो गया चार एक तीन और एक कितना हो गया आपका यहाँ पे देख सकते हो। तो अब देखो यहाँ पे आ गई आपकी इतनी, ठीक है, और याद रखिएगा यहाँ पे जो आपका माइनस में, ठीक है, ये जो आपका माइनस, ये प्लस नहीं है, देखना ये माइनस दिया हुआ है, यहाँ देखो ये माइनस में है, तो फोर प्लस वन कितना हो गया फाइव, यहाँ पे एक बार अच्छे से लिख लेते हैं चलो। तो क्या आ गया देखो यहाँ पे आपका वन प्लस में फोर और माइनस में थ्री, तो कितना हो गया फाइव माइनस में थ्री, तो आपकी आंसर क्या आएगी, तो आंसर आएगी देखो आपकी टू। फोर्टी फाइव का राइट आंसर क्या होगा, तो फोर्टी फाइव का जो राइट आंसर वो देखो आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं और अब देखो आपकी जो है फिजिक्स के क्वेश्चन होंगे, भौतिक विज्ञान के प्रश्न होंगे, और यहाँ से जो आपकी अब लास्ट होने लगेगी, ठीक है। तो फिजिक्स का जो पहला क्वेश्चन है वो देखो आपको क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है देखो कि समुद्र की सतह पर वायुमंडलीय दाब सर्वाधिक होता है, समुद्र की सतह से ऊपर उठते जाने पर वायुमंडलीय दाब क्या होगा, कम हो जाएगा, अधिक होता जाता है, अपरिवर्तित होता रहता है। यहाँ पे देखो ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। तो याद रखिएगा देखिए कि समुद्र की सतह पर जब भी वायुमंडलीय दाब सर्वाधिक होता है तो जब समुद्र की सतह से ऊपर उठते जाइएगा ना तो जो उसका देखो वायुमंडलीय दाब है वो क्या होगा, तो वो कम होने लगेगा, ठीक है। जैसे ऊपर जाएगा, जितनी सतह पर नजदीक नीचे आएगा उतना ही बढ़ेगा, ऊपर जाएगा उतना ही कम होगा, तो ये कम हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है देखो यहाँ पे है कि विद्युत का सुचालक है, इनमें से कौन सा जो देखो विद्युत का सुचालक है, कांच, कागज, रबर या फिर तांबा। तो सबको आंसर जानता है क्या होगा, तो तांबा। तांबा जो है ये देखो आपका विद्युत का सुचालक होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जो कि है देखो यहाँ पे आपका कि जब धातु को गर्म करते हैं तो धातु का घनत्व बढ़ता है, घटता है, परिवर्तित रहता है, फिर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं। तो देखिए जब भी आप धातु को गर्म करिएगा ना तो धातु को गर्म करने पर उसकी जो डेंसिटी है वो घटने लगती है, ठीक है, उसकी जो उसकी जो घनत्व है वो घटने लगती है। फोर्टी एट का जो राइट आंसर वो होगा वो ऑप्शन बी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे जो कि है देखो यहाँ पे कि द्रव की द्रव्य की चतुर्थ अवस्था कौन सी है, ठोस, तरल, प्लाज्मा या गैस। द्रव्य लिखा है, द्रव नहीं, द्रव्य लिखा है। द्रव्य का मतलब आप पदार्थ भी बोल सकते हो। तो पदार्थ की जो चतुर्थ अवस्था होती है वो कौन सी होती है, तो आपकी प्लाज्मा होती है। बहुत बार क्वेश्चन आया है, सबको ध्यान में रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं जो कि है देखो यहाँ पे कि निकट दृष्टि दोष किस कारण से होता है। सभी लोग क्लास को सेशन को लाइक जरूर कर दीजिएगा, सभी क्लास सेशन को लाइक जरूर कर दें, और जो भी चैनल पर नए होंगे वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर दीजिएगा। ऑल ऑफ यू सभी क्लास सेशन को लाइक जरूर कर दें। तो निकट दृष्टि दोष जो है किस कारण होता है, तो याद रखना जो निकट दृष्टि दोष है ना वो देखो रेटिना की कमजोरी की वजह से होता है। ऑल ऑफ यू चलिए तो अब आज की क्लास ऐसे यहीं पे एंड करते हैं। अब देखो सीधे आपसे मुलाकात होगी शाम सात बजे, जब आएगी देखो आपकी आर्मी की प्रैक्टिस स्टडी क्लास, और उसमें जो है आपकी सभी क्लासेस का मर्जेशन होता है, जैसे में technical, nursing assistant, clerk, women military police, GD, tradesman, सभी के लिए वो क्लास होती है, ठीक है। तो सबको मिलेगा शाम सात बजे मेरे साथ इंडियन आर्मी की प्रैक्टिस स्टडी क्लास में। और देखो जिनको भी बुक बाई करना हो बुक जरूर बाई करना, क्योंकि देखो आज आपकी क्लास ये एंड हो गई है और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बुक है जो आप बुक अभी कर रहे हो, बहुत इंपॉर्टेंट बुक है। इसमें बहुत सारे क्वेश्चन देखो प्रीवियस ईयर के आ रखे हैं, तो आपको बुक एक बार खरीद के जरूर पढ़ लेनी चाहिए। बुक बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप सबके लिए। बुक की प्राइस ज़्यादा नहीं रखी है, देखो जो मार्केट में जो रेट है उससे फोर्टी परसेंट रेट रखा गया है, आधे से भी कम रेट रखी गई है बुक की। बुक में आपको पीडीएफ फॉर्म में अवेलेबल करवा दे रहा हूँ, सभी मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हो। व्हाट्सएप जो है वो देखो मेरा नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेरा व्हाट्सएप नंबर दे रखा है। एग्जाम में जाने से पहले एक बार इस बुक को बना के जरूर जाना। और देखो आपकी जो स्पेशल क्लास चल रही थी अभी टेन थर्टी वाली टेक्निकल की एंड जो तीन पी एम वाली आपकी चल रही थी नर्सिंग असिस्टेंट की, ये दोनों आज से ही बंद हो रही है। आप सबने बोला कि सर क्लास लीजिए, मैंने क्लास ली, मैंने एट डेज टोटल आपकी क्लास करवा दी। मेरा फर्स्ट आपको क्लास करवाना, मैंने क्लास करवाया। मेरा फर्स्ट आपको बुक के बारे में बताना, देखो मैंने आपको बुक के बारे में बताना। अब आपका काम है खरीद कर उसको टेस्ट लगा लेना, सब कुछ टेस्ट लगा लीजिए, बुक को खरीद लीजिएगा। बुक को खरीदने के लिए मेरा नीचे जो व्हाट्सअप नंबर उस पर जो मैसेज कर सकते हो, वहाँ से जो मैं आपको पीडीएफ फॉर्म में बुक अवेलेबल करवा दूंगा। तो ऑल ऑफ यू बाय। अब आज की क्लास का सेशन यहीं पे एंड करते हैं। अब देखो आपसे जो है सीधे मुलाकात होगी हमारी शाम सात बजे, जब आएगी देखो आपकी इंडियन आर्मी की प्रैक्टिस स्टडी क्लास, जो कि सभी के लिए मर्ज होती है, सभी ट्रेड्स के लिए वो होती है। तो मिलते हैं अब आपसे शाम सात बजे, तब तक के लिए all of you bye, have a good day and जय हिंद, जय भारत।